हेलो दोस्तों, मैं अंकिता Santoshi ias पे आप सभी का स्वागत करती हूँ। घटना चक्र की जो सीरीज है उसमें आज हम लोग दो टॉपिक को कवर करेंगे। एक टॉपिक है आपका राष्ट्रीय प्रतीक और जो दूसरा है राज्य एवं संघ राज्य क्षेत्र। ठीक है, चलो डायरेक्ट अपने प्रश्न पे आते हैं कि जो राष्ट्रीय प्रतीक हैं वो कब अपनाए गए हैं, उनका टाइम पीरियड क्या है, उस पर क्या क्या विशेषताएं हैं, इन सब पे बात करते हैं। तो जो पहला क्वेश्चन है, किस वर्ष में जनगण मन को भारत के राष्ट्रगान के रूप में अपनाया गया था? तो वो कब अपनाया गया था? जो संवैधानिक रूप से अपनाया गया था वो 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया था और इसके गायन में जो समय लगता है वो लगता है बावन सेकंड। ठीक है, आपका जो जवाब होगा 1950। और अगर यहाँ पर डेट भी पूछ ले तो डेट क्या होगी? चौबीस, एक सेकंड, चौबीस जनवरी, चौबीस जनवरी 1950 को अपनाया गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। भारत शासन द्वारा राजकीय चिन्ह कब से अंगीकृत किया गया? तो ये कब अंगीकृत किया गया था? ये किया गया था 26 जनवरी 1950 को। और ये जो लिखा हुआ है सत्यमेव जयते, तो जो सत्यमेव जयते है, सत्यमेव जयते को कहाँ से लिया गया था? तो ये लिया गया था ये मुंडकोपनिषद से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। एक सेकंड, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज का प्रारूप 22 जुलाई 1947 को अपनाया था। सेकंड आपका है, राष्ट्रीय ध्वज के बीच चक्र में 21 तीलियां हैं। जो थर्ड आपका है, राष्ट्रीय ध्वज की चौड़ाई लंबाई चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात चार है। उपर्युक्त कथनों में कौन सा सही है? तो बात करते हैं सारे ऑप्शन पे। जो यहाँ पर 21 तीलियां लिखा हुआ है तो यहाँ पर ये 21 नहीं है, यहाँ पर कितनी है? 24 तीलियां होती हैं। और ये तीन अनुपात चार नहीं होगा, यहाँ पर होगा तीन अनुपात दो। तो आपका जो जवाब होगा वो केवल और केवल एक होगा। अब इसके सारे ऑप्शन को आपको याद करना है। भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज का प्रारूप 22 जुलाई 1947 को अपनाया। इसमें जो रंग है वो तीन है, है ना, हरा, नारंगी और सफ़ेद। वो जो रंग है वो अपने रंग का अलग-अलग प्रतिनिधित्व करते हैं। उनके बीच में जो तीलियां हैं, तीलियों की संख्या 24 है। राष्ट्रीय ध्वज का जो अनुपात होता है वो तीन अनुपात दो होता है। और राष्ट्रीय ध्वज को जो मतलब बनाया किसने था, वो पिंगली वेंकैया ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। भारत का राष्ट्रीय पशु है, तो जो भारत का राष्ट्रीय पशु है वो क्या है? वो है बाघ। ठीक है, और बाघ की संख्या धीरे धीरे कम हो रही है, तो बाघ के संरक्षण के लिए जो योजना आई है वो आई थी 1973 में। कब आई है बाघ परियोजना? ये आपका आता है 1973 में, ठीक है। और हाथी परियोजना जो है ये आता है उन्नीस सौ बानबे में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, भारत का राष्ट्रीय पुष्प कौन सा है? तो भारत का जो राष्ट्रीय पुष्प है वो क्या है? कमल है। और जो यूपी का है, यूपी का जो राष्ट्रीय पुष्प वो क्या है? वो है प्लास या टैसू, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, भारत के राष्ट्रीय ध्वज में आरों की कुल संख्या है। तो आरा मतलब जो तीलियां है ना, तीलियों की संख्या की पूछ रहा, तो जो वो संख्या है ये आपकी 24 है। और जो ये मोर है, भारत का जो राष्ट्रीय पक्षी है वो मोर है, ठीक है। इसके बाद अब हमारा जो राष्ट्रीय प्रतीक है वो कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट जो हमारा चैप्टर है वो है आपका राज्य एवं संघ राज्य क्षेत्र। अच्छा, जो जलीय भारत का जो जलीय पशु है तो वो कौन है? वो है गंगा डॉल्फिन। और इसे कब लाया गया था? इसे अपनाया गया था 2009 में। और अभी ये यूपी में भी अपनाया गया, यूपी और असम में, ठीक है। अब बात करते हैं भारत में हमारे राष्ट्र का उल्लेख किस या किन नामों से किया गया है? तो वो किन नामों से किया गया है? वो किया गया है भारत तथा इंडिया, ठीक। और इसका जो भारत तथा इंडिया है इसका उल्लेख किसमें किया गया? अनुच्छेद एक में, ठीक है। भारत अर्थात इंडिया राज्यों का संघ होगा, ये भी पूछते हैं यूनियन ऑफ द स्टेट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, संविधान के प्रथम अनुच्छेद के अनुसार भारत क्या है? तो अभी हम लोगों ने पढ़ा है कि भारत क्या है, भारत है राज्यों का यूनियन। भारत क्या है? राज्यों का यूनियन, ठीक है। जो आर्टिकल एक है इसमें राज्यों के राज्य क्षेत्र की बात करेगा, दूसरा संघ और राज्य क्षेत्र, और तीन अन्य राज्य क्षेत्र, इन तीनों की बात करेगा। जो आपका आर्टिकल वन है, आर्टिकल वन में संघ का नाम और राज्य क्षेत्र होगा। जो आर्टिकल दो है उसमें नए राज्यों का प्रवेश या स्थापना होगा। जो आर्टिकल तीन है उसमें नए राज्यों का निर्माण और वर्तमान राज्यों के क्षेत्रों की जो सीमाएं हैं उसके बारे में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, संविधान के निम्नांकित में से किस प्रावधान के अंतर्गत भारतीय संसद को नया राज्य बनाने का अधिकार है? तो अभी नए राज्य का क्या पढ़ा था, वो होगा अनुच्छेद तीन। जो अनुच्छेद तीन के तहत नए राज्यों का निर्माण, उनके क्षेत्र सीमाओं में नाम परिवर्तन का अधिकार किसमें किसमें निहित होता? भारतीय संसद में। जबकि अनुच्छेद एक जो है इसके तहत संघ और नाम का जो राज्य क्षेत्र है, और अनुच्छेद जो दो है उसमें भारतीय संघ में नए राज्यों का प्रवेश, स्थापना, संघ शक्ति किसको प्रदान है? वो प्रदान है संसद को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नए राज्यों के गठन की शक्ति निहित है, तो नए राज्यों की जो गठन की शक्ति वो किसमें निहित है? वो निहित है संसद में। ठीक, भारत के संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से किसको राज्यों की सीमाओं को परिवर्तित करने की शक्ति प्राप्त है? तो सीमाओं में परिवर्तन हो, नाम में परिवर्तन हो, ये सारे अधिकार किसमें निहित हैं? ये निहित हैं संसद में। अच्छा, संसद है जो, संसद का भाग कौन कौन है, मतलब संसद में कौन कौन है? तो राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। जो सर्वोच्च न्यायालय है, सर्वोच्च न्यायालय का उल्लेख किसमें है? वो 124 से 147 के बीच जो सर्वोच्च न्यायालय उसकी बात की गई है। ठीक है, 124 में सर्वोच्च न्यायालय के गठन की बात की गई है। उसके बाद के जो आर्टिकल है ओवरऑल 124 से 147 के बीच में सर्वोच्च न्यायालय की सभी शक्तियाँ, मतलब सर्वोच्च न्यायालय में जो न्यायाधीश की नियुक्ति है, उनके रेट अधिकार हैं, क्षेत्राधिकार है, सभी का उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा कथन नए राज्यों के निर्माण के बारे में सही नहीं है? तो वो कौन सा है? पहला है, संसद विधि द्वारा एक नए राज्य का निर्माण कर सकती है। बी है, इस प्रकार की विधि में संविधान की पहली अनुसूची और चौथी अनुसूची के संशोधन का प्रावधान होगा। उसके बाद है, इस प्रकार की विधि को अनुच्छेद तीन सौ सड़सठ के प्रयोजनों के लिए संविधान का संशोधन माना जाएगा। डी है, इस प्रयोजन के लिए विधेयक संसद में तब तक पूरा स्थापित नहीं किया जा सकता जब तक इसे उस राज्य के विधानमंडल को निर्दिष्ट नहीं कर दिया गया जिसके क्षेत्र, सीमाओं या नाम पर इसका प्रभाव पड़ता है। तो यहाँ पर जो सी ऑप्शन है इसमें क्या लिखा कि तीन सौ अड़सठ के प्रयोजनों के लिए संविधान का संशोधन समझा जाएगा। तो जो नाम और राज्य में परिवर्तन होता है, नए राज्यों का निर्माण होता है, तो यहाँ पर ये तीन सौ सड़सठ के अंतर्गत नहीं आएगा, मतलब संविधान संशोधन नहीं माना जाएगा, ठीक है। क्योंकि ये जो नए राज्यों का निर्माण होता है ये साधारण बहुमत के आधार पर होता है, ठीक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। एक नया राज्य बनाने में संवैधानिक संशोधन के लिए कैसा बहुमत चाहिए? तो अभी क्या पढ़ा था, कैसा बहुमत चाहिए? साधारण, साधारण बहुमत, और ये तीन सौ अड़सठ के तहत संविधान संशोधन नहीं माना जाएगा। देखो अभी जब 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू कश्मीर का पुनर्गठन हुआ था, है ना, तो कोई संविधान संशोधन नहीं हुआ था उसमें, ठीक है। नेक्स्ट की बात करते हैं। अभी 2014 में तेलंगाना राज्य का गठन हुआ, तो जो नए राज्यों का गठन होता है ये साधारण बहुमत के आधार पर होता है, ये संविधान संशोधन के अंतर्गत नहीं शामिल है। भारत, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। भारत में एक नया राज्य सृजित करने वाले विधेयक को पारित होना अनिवार्य है। पहला है संसद में साधारण बहुमत तथा कम से कम दो तिहाई राज्यों के अनुसमर्थन से, संसद में साधारण बहुमत द्वारा, संसद में दो तिहाई बहुमत तथा कम से कम दो तिहाई राज्यों के अनुसमर्थन द्वारा। तो जब नए राज्यों का सृजन करना हो तो वो जो विधेयक होता है वो संसद में साधारण बहुमत द्वारा पारित होना चाहिए, ठीक है। संसद में साधारण बहुमत द्वारा, एक सेकंड, संसद में साधारण बहुमत द्वारा पारित होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। 1956 के राज्य पुनर्गठन अधिनियम द्वारा कितने राज्य और संघीय क्षेत्रों की स्थापना की गई थी? 1956 में स्वतंत्रता के पश्चात नए राज्यों के निर्माण के लिए जो फजल अली आयोग है, फजल अली आयोग की अध्यक्षता में राज्य पुनर्गठन आयोग की राज्य पुनर् आयोग का गठन हुआ और उसके अंतर्गत हुआ क्या था, उनकी जो सिफारिश आई थी 1956 में 14 राज्य और 6 संघ राज्य क्षेत्र स्थापित हुए थे, ठीक है। और भाषाई आधार पर जो पहला राज्य बना था वो कौन सा बना था? आंध्र प्रदेश, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। भारत में कितने राज्य एवं संघीय प्रदेश हैं? एक सेकंड, तो वर्तमान में कितने हैं? वर्तमान में 28 राज्य और 8 संघीय प्रदेश हैं। अब इसमें ऑप्शन में तो कोई है नहीं, तो ऑप्शन इनमें से कोई कर लो या फिर इसको एक सेकंड।
है ना, इसको कर लो। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। किस संविधान संशोधन द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राज्य क्षेत्र का दर्जा मिला है? तो ये मिला है फिफ्टी नाइन में। और ये क्वेश्चन बहुत पूछ रहे हैं अभी 2022 या 21 में UPPCS की परीक्षा में ये पूछा गया था, ठीक है। तो संविधान संशोधन जब आपको करना है तो संविधान संशोधन में उनसठवां, इकसठवां, है ना, एक सौ एक, जो भी एक सौ एक, एक सौ दो, एक सौ तीन, एक सौ चार, एक सौ पाँच, एक सौ छः, ये सारे कर लेने हैं, इंपॉर्टेंट है क्योंकि सारे संविधान संशोधन आपको नहीं रटने हैं। बयालीसवां संविधान संशोधन, बावनवां संविधान संशोधन, छियासीवां संविधान संशोधन, उसके बाद आपका एक सौ एक ये भी पूछा गया जीएसटी का, और एक सौ दो, एक सौ तीन, एक सौ चार, एक सौ पाँच, और जो सबसे नवीनतम अभी हुआ है नारी वंदन अधिनियम एक सौ छः, इसको अच्छे से कंप्लीट कर लेना, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। केंद्र शासित प्रदेश और जिस वर्ष वो बना है, तो चलो देखते हैं कब बना। जो लक्षद्वीप है, लक्षद्वीप कब बनता है? ये बनता है उन्नीस सौ छप्पन में। दमन और दीव उन्नीस सौ बासठ में। चंडीगढ़ जो है ये उन्नीस सौ छाछठ में। दादर और नागर हवेली उन्नीस सौ इकसठ में। जब जब ये प्रश्न छत्तीसगढ़ पीसीएस 2021 का प्रश्न है, लेकिन जब यहाँ पे सही तो नहीं कोई भी, क्योंकि जो दादर और नागर हवेली है और दमन और दीव है, ये 26 जनवरी 2020 को इनका एकीकरण कर दिया गया था। तो अगर निकटतम के आधार पर देखें तो ये ऑप्शन आपका सही हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। भारत के संविधान के अनुच्छेद 240 के अंतर्गत कुछ संघ राज्य क्षेत्रों के लिए विनियमन बनाने की राष्ट्रपति की शक्ति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो 240 में क्या है? अंडमान और निकोबार द्वीप है। 240 खा में लक्षद्वीप है। जो ये पुडुचेरी दिया हुआ है ये गलत होगा, क्योंकि जो पुडुचेरी है ये घा में नहीं है। एक सेकेंड, ये है, ठीक है। चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। निम्नलिखित कथनों में कौन सा एक गलत है? गोवा को उन्नीस सौ सतासी में पूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ। दीव खंभात की खाड़ी में एक टापू है। दमन और दीव को भारतीय संविधान के छप्पनवें संशोधन द्वारा गोवा से अलग कर दिया गया है। दादर, दादरा और नागर हवेली वर्ष उन्नीस सौ चौवन तक फ्रांसीसी औपनिवेशिक शासन के अंतर्गत थे। तो यहाँ पे जो ये फ्रांसीसी लिखा है, ये फ्रांसीसी नहीं थे, यहाँ पर क्या कि पुर्तगाली थे ना, कि सबसे पहले पुर्तगाली भारत आए भी थे और सबसे बाद में पुर्तगाली गए भी थे, ठीक है। तो कौन था? पुर्तगाली। तो जो आपका ऑप्शन होगा ये गलत होगा, ठीक है। गोवा को कब पूर्ण राज्य का दर्जा मिला? वो मिला है उन्नीस सौ सतासी में। जो दीव है ये कहाँ का भाग है? खंबात की खाड़ी में एक टापू है। दमन और दीव को भारत में कब शामिल किया है? छप्पनवें संविधान वो दमन और दीव को भारतीय संविधान के छप्पनवें संविधान संशोधन द्वारा गोवा से अलग कर दिया गया। और जो दादरा और नागर हवेली में उन्नीस सौ चौवन तक किस औपनिवेशिक शासन के अंतर्गत था? तो वो था पुर्तगाली के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। सिक्किम भारत का एक राज्य बनाया गया था। ये प्रश्न पढ़ने से पहले यहाँ से एक और प्रश्न पूछते हैं कि जो सह राज्य है वो भारत का सह राज्य कौन सा बना था? तो वो बना था सिक्किम, ठीक है। जो पैंतीसवें संविधान संशोधन के द्वारा सिक्किम को सहायक राज्य मतलब सह राज्य का दर्जा दिया गया। उसके बाद फिर छत्तीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में सिक्किम को पूर्ण राज्य का, और ये पूर्ण राज्य जब बना था तो वो कौन सा था? वो बाईसवां था, ठीक है, बाईसवां राज्य था। और वर्तमान में कितने हैं? अट्ठाईस राज्य हैं और आठ केंद्र शासित देश, आठ केंद्र शासित प्रदेश, ठीक है। सॉरी, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। निम्नलिखित राज्यों के गठन पर विचार कीजिए तथा इन्हें कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। चलो व्यवस्थित करते कि कौन सा राज्य का गठन कब हुआ था। तो जो गोवा बना था, गोवा बना था तीस मई, एक सेकंड, ये बना था तीस, अरे यार लिखती नहीं बनना, एक सेकंड, उन्नीस सौ सतासी में बना था। जो तेलंगाना है ये बना था दो जून दो हज़ार चौदह में, ठीक। और हरियाणा, हरियाणा बनता है एक नवंबर उन्नीस सौ छाछठ में। झारखंड, उत्तराखंड और छत्तीसगढ़ ये कब बनते हैं? ये बनते हैं दो हज़ार में, ठीक। तो अब इनको लगाना है तो सबसे पहले क्या आएगा? गोवा, हरियाणा, एक सेकंड, अच्छा सबसे पहले हरियाणा आएगा ना, हरियाणा के बाद क्या आएगा? गोवा, चार एक तीन दो, ठीक। चलो देखो, अगर ये प्रश्न नहीं आ रहा था तो अभी तेलंगाना का गठन अभी 2014 में हुआ तो लेटेस्ट, तो ये दोनों तो चले जाते हैं, अब इसमें दो में कंफ्यूजन रहता, ठीक है। चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सेकेंड। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित भारतीय राज्यों को उनके निर्माण के अनुसार काला कालानुक्रम में बताएं और अंत में दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। चलो देखते हैं कि कौन से राज्य का गठन कब हुआ। तो भाषाई आधार पर सबसे पहले अरुणाचल प्रदेश नहीं, एक सेकंड, जो भाषाई आधार पर सर्वप्रथम उन्नीस सौ तिरपन में किसका गठन होता है, वो होता है आंध्र प्रदेश का, ठीक है। उसके बाद चलो जो यहाँ पे दिए गए राज्य हैं देखते हैं कि कब बनता है। तो जो अरुणाचल प्रदेश है ये बनता है उन्नीस सौ सतासी को। कब बनता है? उन्नीस सौ सतासी को। और जो सिक्किम है, सिक्किम कब बना था? छत्तीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचहत्तर में, ठीक है। छत्तीसगढ़ और जो झारखंड है ये कब बनते हैं? दो हज़ार में। ये एक सेकंड, बहुत दिक्कत कर रहा है। छत्तीसगढ़ और झारखंड ये जो दोनों हैं ये 2000 में बनते हैं। तो छत्तीसगढ़ और उत्तराखंड, झारखंड ये तीनों तो बनते हैं 2000 में, लेकिन जो डेट है वो अलग है। छत्तीसगढ़ जो बनता है वो बनता है एक नवंबर को, उत्तराखंड 9 नवंबर को, और जो झारखंड है वो बनता है 15 नवंबर को, ठीक है। तो जो आपका ऑप्शन होगा चार, दो और एक, तीन। सबसे पहले सिक्किम का बनता है, फिर अरुणाचल प्रदेश और उसके बाद छत्तीसगढ़ एक नवंबर को, झारखंड आपका बनता है पंद्रह नवंबर दो हज़ार को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नीचे दिए गए राज्यों को भारत संघ के भारत संघ के संपूर्ण राज्य को दर्जा प्राप्त होने वाले सही कालानुक्रम कौन सा है? तो वो कौन सा है, चलो देखते हैं कौन सा है। सबसे पहले आपका बनता है नागालैंड, नागालैंड के बाद हरियाणा, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। तो जो नागालैंड बनता है, नागालैंड का बनता है, ये बनता है उन्नीस सौ तिरसठ में।
और नागालैंड के बाद फिर आता है हरियाणा। हरियाणा कब बनता है? उन्नीस सौ छाछठ में। और सिक्किम पैंतीसवें संविधान संशोधन 1975 में। और उसके बाद अरुणाचल प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश का गठन बाद में होता है उन्नीस सौ सतासी में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। आपका जो जवाब होगा वो होगा बी। और अगर ऐसे क्वेश्चन पूछे कि पैंतीसवां और छत्तीसवां संविधान संशोधन निम्नलिखित में से किन राज्यों से सब किस राज्य से संबंधित है, तो वो संबंधित होगा आपका सिक्किम से। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। छत्तीसगढ़ राज्य स्वरूप में आया तो कब आया है? एक नवंबर 2000 को। एक नवंबर 2000 को छत्तीसगढ़ का गठन होता है। उसके बाद फिर 9 नवंबर 2000 को उत्तराखंड और उसके बाद 15 नवंबर 2000 को झारखंड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। भारत में निम्नलिखित राज्यों के बनाने के सही कालानुक्रम की पहचान नीचे दिए गए कूट से कीजिए। तो सबसे पहले हम लोगों ने पढ़ा था उन्नीस सौ तिरपन में भाषाई आधार पर सबसे पहले किसका गठन होता है? आंध्र प्रदेश का होता है। उसके बाद फिर हिमाचल प्रदेश का गठन जब होता है ये होता है उन्नीस सौ इकहत्तर में, और हरियाणा का गठन होता है उन्नीस सौ छाछठ में। और जो सिक्किम है इसका गठन कब होता है? उन्नीस सौ पचहत्तर में। तो सबसे पहले क्या बनेगा? बनेगा आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश के बाद हरियाणा, हरियाणा के बाद हिमाचल प्रदेश और उसके बाद सिक्किम। और फिर से इन राज्यों का जो सन है वो याद कर लेते हैं क्योंकि यही बार बार पूछ रहा है। जो आंध्र प्रदेश है उन्नीस सौ तिरपन में बनेगा, हरियाणा उन्नीस सौ छाछठ में, हिमाचल प्रदेश उन्नीस सौ इकहत्तर में और सिक्किम उन्नीस सौ पचहत्तर में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नीचे दिए गए राज्यों के निर्माण को सही आरोही क्रम सही आरोही क्रम में बताना है। तो ये कौन सा है? सबसे पहले नागालैंड, मेघालय, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। निम्नलिखित राज्यों के निर्माण का सही अवरोही क्रम है। तो जो सही अवरोही क्रम इसका क्या है? हरियाणा, महाराष्ट्र और राजस्थान। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। निम्न में से एक कथन कौन सा असत्य है? मैसूर राज्य का नया नाम तमिलनाडु रखा गया है।
गोवा को दमन और दीव से अलग किया गया है। बम्बई राज्य गुजरात एवं महाराष्ट्र में विभाजित किया गया है। हिमाचल प्रदेश पहले संघ शासित प्रदेश की सूची में था। तो यहाँ पे क्या है, मैसूर राज्य का नया नाम तमिलनाडु रखा गया है। तो मैसूर राज्य का नया नाम तमिलनाडु नहीं, क्या रखा गया है, कर्नाटक। ठीक है। जो सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म बना है वो कहाँ बना है, कर्नाटक के धारवाड़ में, माँ सिद्धारू सिद्धारूढ़ी करके जो बना है ना, इसके पहले गोरखपुर था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। राज्य पुनर्गठन आयोग उन्नीस सौ तिरपन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करते हुए बताएं। तो चलो देखते हैं क्या है। पहला है, जस्टिस फजल अली के एम पणिक्कर, हृदयनाथ कुंजरू इनके सदस्य थे। एक सेकेंड, एक कॉल आ रही है। जो पी आपका है, आयोग ने बम्बई और पंजाब के विभाजन का समर्थन किया। जो कथन आपका तीन है, संसद के पास राज्य पुनर्गठन कानून 1956 के तहत 14 राज्य तथा 6 केंद्र शासित क्षेत्र बनाए गए। तो जो राज्य पुनर्गठन आयोग था तो वो किसकी सिफारिश या किसकी अध्यक्षता में गठन हुआ था, तो जस्टिस फजल अली वो हेड थे और उनके जो दो सहयोगी थे के एम पणिक्कर और हृदयनाथ कुंजरू। ठीक है। और संसद के पास जब राज्य पुनर्गठन कानून आता है तो 1956 में 14 राज्य और 6 केंद्र शासित क्षेत्र बनाए गए थे। तो जो आपका आंसर होगा वो एक और तीन होगा। ठीक है, चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सत्य है? पहला है, कांग्रेस के नागपुर सत्र 1920 के पश्चात प्रांतीय कांग्रेस समितियों का गठन भाषाई आधार पर किया गया था। बी है, 1948 में कांग्रेस ने भाषाई आधार पर प्रांतों के गठन की मांग को अस्वीकार कर दिया। तो इसमें कौन सा सही होगा? तो चलो देखते हैं। तो जब नागपुर जो सत्र होता है इसके जो सदस्य मतलब जो इसके हेड थे वो कौन थे? विजय राघवाचार्य थे। ठीक है, तो यहाँ पर बात हुई थी कि समितियों के गठन पर भाषाई आधार को विकसित किया जाएगा। और उसके बाद जब 1948 में जेवीपी समिति का गठन होता है तो जो भाषाई आधार है उसके उसके आधार पर जो प्रांतों का गठन था तो उस मांग को अस्वीकार कर दिया था। तो स्टेटमेंट ये दोनों सही हैं। लेकिन इसके बाद उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र प्रदेश का भाषाई आधार पर गठन होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा भारत में भाषा के आधार पर बनने वाला पहला राज्य था? जो पहला राज्य बनने वाला कौन सा था वो है आंध्र प्रदेश। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे।
आपका आज दो टॉपिक पूरा कंप्लीट हो गया है। सॉरी आज क्लास थोड़ा सा डिस्टर्ब हुई, टेक्निकल इशू बार बार आ रहा है, ठीक है, तो आप लोग मैनेज कर लीजिएगा। अब तक आपके जितने टॉपिक हो गए उनको अच्छे से रिवीजन करिए। और देखो रिवीजन बहुत ज़रूरी है, ऐसा नहीं है कि हम बस पढ़ते चले जा रहे हैं पढ़ते चले जा रहे हैं, कंप्लीट कुछ भी नहीं है। और पढ़ने के साथ साथ आप लोग टेस्ट ज़रूर लगाएं। देखो टेस्ट में नंबर मायने नहीं रख रहे हैं कि कितने नंबर आ रहे हैं। टेस्ट का लगाने का मतलब क्या होता है, आप अपना टाइम मैनेजमेंट कर लो और टाइम मैनेजमेंट के साथ साथ आपको जो नए प्रश्नों का कलेक्शन है उसको कर लो। और रिवीजन कैसे करना है, आप जो टेस्ट सीरीज़ लगा रहे हैं उसका जो विश्लेषण का पार्ट दिया रहता है तो वहाँ से जो नए पॉइंट मिल रहे हैं आप उसको उसी में ऐड कर लो और फिर उसको पढ़ते जाओ, एक से दो बार तीन बार रिवीजन करो, ठीक है, क्योंकि रिवीजन और नए प्रश्नों का जो कलेक्शन है वो बहुत ज़रूरी है। Thank you आप सभी को, कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर और।